जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि कल अपरा एकादशी है, तो जानते हैं अपरा एकादशी की व्रत कथा, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और व्रत का महत्व। वीडियो को शुरू करते हैं। ज्येष्ठ मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को अपरा एकादशी मनाई जाती है। अपरा एकादशी को अचला एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। इस प्रकार साल 2023 में 15 मई यानी कि सोमवार को अचला एकादशी है। जानते हैं क्या है अचला एकादशी की व्रत कथा, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, पारण का समय और इस दिन का महत्व। युधिष्ठिर कहने लगे कि हे भगवान, ज्येष्ठ कृष्ण एकादशी का क्या नाम है तथा उसका महात्म्य क्या है, कृपया करके कहिए। भगवान श्री कृष्ण कहने लगे कि हे राजन, यह एकादशी अचला और अपरा दो नामों से जानी जाती है। पुराणों के अनुसार ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की एकादशी अपरा एकादशी है, क्योंकि यह अपार धन देने वाली है। जो मनुष्य इस व्रत को करते हैं वे संसार में प्रसिद्ध हो जाते हैं। इस दिन भगवान त्रिविक्रम की पूजा की जाती है। अपरा एकादशी के व्रत के प्रभाव से ब्रह्म हत्या, भूत योनि, दूसरे की निंदा आदि के सब पाप दूर हो जाते हैं। इस व्रत के करने से पर स्त्री गमन, झूठी गवाही देना, झूठ बोलना, झूठे शास्त्र पढ़ना या बनाना, झूठा ज्योतिषी बनना तथा झूठा वैद्य बनना आदि सब पाप नष्ट हो जाते हैं। जो क्षत्रिय युद्ध से भाग जाएं वे नरकगामी होते हैं, परंतु अपरा एकादशी का व्रत करने से वे भी स्वर्ग को प्राप्त होते हैं। जो शिष्य गुरु से शिक्षा ग्रहण करते हैं और फिर उनकी निंदा करते हैं वे अवश्य नरक में पड़ते हैं, मगर अपरा एकादशी का व्रत करने से वे भी इस पाप से मुक्त हो जाते हैं। जो फल तीनों पुष्कर में कार्तिक पूर्णिमा को स्नान करने से या गंगा तट पर पितरों को पिंडदान करने से प्राप्त होता है, वही अपरा एकादशी का व्रत करने से प्राप्त होता है। मकर के सूर्य में प्रयागराज के स्नान से, शिवरात्रि का व्रत करने से, सिंह राशि के बृहस्पति में गोमती नदी के स्नान से, कुंभ में केदारनाथ के दर्शन या बद्रीनाथ के दर्शन, सूर्य ग्रहण में कुरुक्षेत्र के स्नान से, स्वर्णदान करने से अथवा अर्ध प्रसूता गोदान से जो फल मिलता है वही फल अपरा एकादशी के व्रत से मिलता है। यह व्रत पाप रूपी वृक्ष को काटने के लिए कुल्हाड़ी है, पाप रूपी ईंधन को जलाने के लिए अग्नि है, पाप रूपी अंधकार को मिटाने के लिए सूर्य के समान है, मृगों को मारने के लिए सिंह के समान है। अतः मनुष्यों को पापों से डरते हुए उस व्रत को अवश्य करना चाहिए। अपरा एकादशी का व्रत तथा भगवान का पूजन करने से मनुष्य सब पापों से छूटकर विष्णु लोक को जाता है।
इसकी प्रचलित कथा के अनुसार प्राचीन काल में महिध्वज नामक एक धर्मात्मा राजा था। उसका छोटा भाई व्रजध्वज बड़ा ही क्रूर, अधर्मी तथा अन्यायी था। वह अपने बड़े भाई से द्वेष रखता था। उस पापी ने एक दिन रात्रि में अपने बड़े भाई की हत्या करके उसकी देह को एक जंगली पीपल के नीचे गाड़ दिया। इस अकाल मृत्यु से राजा प्रेतात्मा के रूप में उसी पीपल पर रहने लगा और अनेक उत्पात करने लगा। एक दिन अचानक धौम्य नामक ऋषि उधर से गुजरे। उन्होंने प्रेत को देखा और तपोबल से उसके अतीत को जान लिया। अपने तपोबल से प्रेत उत्पात का कारण समझा। ऋषि ने प्रसन्न होकर उस प्रेत को पीपल के पेड़ से उतारा तथा परलोक विद्या का उपदेश दिया। दयालु ऋषि ने राजा की प्रेत योनि से मुक्ति के लिए स्वयं ही अपरा, जिसको अचला एकादशी भी बोला जाता है, व्रत किया। उसे अगति से छुड़ाने को उसका पुण्य फल प्रेत को अर्पित कर दिया। इस पुण्य के प्रभाव से राजा की प्रेत योनि से मुक्ति हो गई। वह ऋषि को धन्यवाद देता हुआ दिव्य देह धारण कर पुष्पक विमान में बैठकर स्वर्ग को चला गया। हे राजन, यह अपरा एकादशी की कथा मैंने लोकहित के लिए कही है। इसे पढ़ने अथवा सुनने से मनुष्य सब पापों से छूट जाता है। जानते हैं कब है शुभ मुहूर्त? तो पारण समय यानी कि जब व्रत खोला जाएगा वो 16 मई को सुबह छः इकतालीस से आठ तेरह तक। पारण तिथि के दिन हरिवासर समाप्त होने का समय होगा सुबह छः इकतालीस। एकादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 15 मई 2023 को सुबह दो बज के छियालीस मिनट पर। एकादशी समाप्त हो जाएगी 16 मई 2023 को सुबह एक बज के तीन मिनट पर। क्या है पूजा विधि, ये भी जान लेते हैं। इस दिन भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। इस दिन यदि आप व्रत रखते हैं तो प्रातः उठकर स्नान से मुक्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। वस्त्र अगर पीले रंग के हों तो उत्तम है। फिर श्री हरि विष्णु को केला, आम, पीले फूल, पीला चंदन, पीले वस्त्र चढ़ाएं और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करें। श्री हरि को केसर का तिलक लगाएं और स्वयं भी टीका लगाएं। फिर विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ जरूर करें और एकादशी व्रत की कथा को पढ़ें या फिर सुनें। यदि आप कथा करते या सुनते हैं तो आपको भगवान विष्णु को पंचामृत और आटे की पंजीरी का भोग जरूर लगाना है। साथ ही विष्णु जी को लगने वाले भोग में तुलसी दल अवश्य अर्पित करें। क्या है अपरा एकादशी व्रत का महत्व?
धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अपरा एकादशी का व्रत रखने से आर्थिक परेशानी दूर होती है। इस पावन दिन व्रत रखने से सभी तरह के पापों से मुक्ति मिलती है। धार्मिक कथाओं के अनुसार पांडवों ने भी अपरा एकादशी का व्रत किया था। इस व्रत को करने से भगवान विष्णु भक्त की सभी मनोकामनाओं को पूरा करते हैं। तो कैसे लगी आपको अपरा एकादशी की कथा और व्रत संबंधी सभी जानकारियाँ? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.